नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके फेवरेट चैनल पर जिसका नाम है इंग्लिश टुटोरियल्स आसे सर आज हम डिसकस कर रहे हैं एक क्वेश्चन पेपर जो की प्रिवियस एर एक्जैम में आया हुआ पेपर है और यहां आपको जो आइडियल एप्रोच होती ह पेपर सॉल करने की वो आपको मालूम चलेगी आप पेपर का हर एक हिस्सा देखेंगे आप अगर पूरा पेपर देखते हैं कहीं भी स्किप नहीं करते हैं तो यह मेरा प्रामिस है आपसे कि बहुत हद तक आपको हेल्प मिलने वाली है क्वेश्चन पेपर सॉल करने में औ और पेपर स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूँ कि आप इन इन प्लैटफॉर्म पर जुड़ सकते हैं, फेस्बुक पर, यूट्यूब पर, इमेल आईडी एन टेलेग्राम ये लिंक्स मुझे मैंने दिये हुए आपको और आप ये चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए अ पढ़ाते हैं, स्सी बैंक की ट्रेनिंग देते हैं, इटाश कॉंप्यूटरिशन सेंटर है, इंग्स विटोरियल सासी सर के नाम से ही, जिस नाम से चैनल बना हुआ है, इसका एड्रस आपको दिया हुआ है, तापड़िया बगीची के पास, बजाज रोड सी कर, यह हमारा एड्रस है, यहाँ पे आप हमसे जूर सकते हैं, ओफलाइन बैचेज के लिए, तो लीजी हम पेपर स्टार्ट करें, तो कंबाइन ग्रेजविट लेवल 2016 में पूछा गया है, यह क्वेशन पेपर है, सबसे पहले आपको बताना है कि भी दिये गए शब्द का सिनोनिम क्या है, as per instruction we have to work, है न, आपको similar word पूछा जाएगा, best expresses इस नाम से मिल सकता है, यहाँ पे आपको हो सकता है, similar word पूछ लिया जाए, या फिर आपको हो सकता है कि best express करने वाला word पूछ लिया जाए, तो language चाहे कैसी भी हो, इसका सीधा सा मतलब है कि आपसे वो सिनोनिम पूछना चाहता है, तो adversity का मतलब होता है, आपदा या विपदा संकट कह सकते हो, एक negative word है, और इसका मतलब आपदा होता है, संकट होता है, है न, तो आपको negative word ही यहाँ चुनना है, क्योंकि सिनोनिम की बात है, तो देखे, joy तो positive word है, capacity है, छमता है, positive है, chance का मतलब संयोग या आवसर को बोलते हैं, तो आपके पास option बसता है, misfortune तो दुर्भाग्यों को बोलते हैं, और आपदा अगर है, तो निश्चित रुप से वो दुर्भाग्य ही है, तो पहले प्रशन का answer हमारा होगा, चार नमबर, नमबर दो पे आपसे पूछा गया है, कि भी antonym बताएं आप, तो अंत करना, terminate करना, तो इसका antonym समाप्त करने का शुरुवात करना होगा, तो देए, confine जो शब्द है, इसका मतलब तो होता है, limit करना, submit कर देना, यह भी लिखिएगा, बड़ा ही important यह word है, confine का मतलब है, limit करना, repeal जो word है, इसका माइने होता है, कानून को समाप्त कर देन किसी भी कानून आदी को समाप्त कर देने को, abrogate इसका synonym हो सकता है, abrogate, nullify, यह सब recent हो सकता है, तो यह synonym है, इसका nullify करना, कानून आदी को समाप्त कर देना, comments का मतलब शुरुवात करना है, जो हमें चाहिए था, वो answer होगा, तीन number, comments और progress है, इससे मतलब है, प्रगती कर ठीक है, तो आपका दूसरे जो प्रशन है, उसका answer क्या होगा, comments, फिर आपसे पूछा है, correctly spelled word बताईए, देखिए, एक बात तो यहाँ पे आप यह ध्यान रखेगा, कि जहाँ एक जैसे words आपको दिखाई दे रहे हैं, अलग-अलग words नहीं है, तो cd simple सी बात है, कि instruction अविशक्ता नहीं पढ़ेगी, यह time यहाँ बचा सकते हैं आप, कि सीधी बात है correctly spelled ही पूछा है, यहाँ बात है, कि चार spelling तो सही हो नहीं सकती, तीम तो spelling सही नहीं मिलेगी, आपको एक ही सही मिलेगी, तो जहाँ चारों spelling एक जैसी हो, वहाँ पे सीधा सा आपको एक idea का लेना है कि आपको correctly spelled word ही पूछा है, कई बार student instruction पढ़े बगएर approach करते हैं, तो यहाँ पे instruction पढ़े बगएर approach कर सकते हैं, तो quint essence की spelling जो होती है, वो होती है, देखिए दो number में आपको दी हुई है spelling, यह होती है quint essence, q-u-i-n-t है न और essence होता ही है, essence का मतलब सार होता ही है, तो quint essence जो word है, इसका मतलब होता है सार, सठीक उधारन कह सकते हो, आप perfect example कह सकते हो, या सार कह सकते हो, तो quint essence की spelling दो number में सही है, चलिए देखते हैं, तीन question हमने solve कर लिए है, अगले प्रशन की हम बात करें, तो फिर आपसे पूछा है common error, error बतानी है आपको, तो चार number में हम पढ़ें अगर, if the farmer got a washing machine, his wife can do their laundry quickly, तो यहां देखिएगा, got जो शब्द दिया हुआ है, वो V2 form है, और यहां जो can है, वो दिया हुआ है, V1 form में, यह आपको conditional sentence दिया हुआ है, और conditional sentence में भी second conditional sentence यह है, कि जब if वाले class में V2 लगता है, तो हम क्या लेते हैं, decision की हम है न, could, would, should या might, आपको model की second form use करने पड़ती है, if we have second form of verb with if, है न, in if class if we have second form, then we have to place could, would, might or should as per requirement, so यहां पर can के स्थान पर फिर कुड आएगा, तो यह V1 form गलत है, यहां पर आपको could करना पड़ेगा, दो number आपका answer होना चाहिए, आपको समझ में आ गया होगा, क्या बत सकते हैं, अब आगे अगर पूछेंगे कि सर, यहां पर do कैसे first form है, V0 है, इसलिए है यहां पर क्योंकि model है, model के साथ में हमेशा V0 लगता है, तो यह तो perfect है, लेकिन दो number में could होना चाहिए, number five में आपसे पूछा है, they had often heard about the ship, they have to travel on, same प्रकार की mistake यहां पर है, भई यहां पे head बताया आपने, इसका मतला आप बता रहे हैं कि दिया गया sentence past में है, और past में है तो फिर यहां present कैसे किया आपने कि they had often heard about the ship, उन्होंने अक्सा सुना था उस ship के बारे में, जिसमें उन्होंने travel करनी थी, है ना, अगर आप यहां पे have करेंगे जिनमें travel करना है, they have often heard, उन्होंने अक्सा सुना है, उस ship के बारे में जिन्हें उन्होंने travel करना है, देखिए, आपको man part of sentence हमेशा देखना पड़ता है कि मुख्य हिस्सा किस में है, मुख्य हिस्सा जो है they had often heard about the ship, ये वाला है, ये man class यहां पे है, इसको देखते हुए आप इसको भी past में convert करेंग उसको भी convert करना है past में, चलिए sir, next आगे बात करते हैं, he had no sooner seen one continent when he saw another, अब देखिए गासाब, यहां पे sooner का प्रियोग किया गया है, sooner जो है वो डिगरी है comparative, और comparative डिगरी में हम when का प्रियोग नहीं करते हैं, then लगाते हैं, और वैसे आपने पढ़ा भी होगा, कि जब भी no sooner का प्रियोग हम करते हैं, तो वहां पे प्रियोग भी हम किसका करते हैं, then का ही करते हैं, when का तो करते नहीं हैं, तो यहां then लगना चाहिए था, बहुत ही simple सा question यह था, तो answer आपका होगा 3 number, ओके, फिर fill in the blanks के कुछ questions यहां पे आपको solve करने हैं, जल्दी से देखते हैं, फिर fill in the blanks जो अगला portion है, उसमें 7th question की बात करें, the ship with its crew dash gone to the bottom of sea, so यहां आपको देखना है भी subject क्या है, यह एक जो blank है मैं कहूंगा, subject verb agreement से संबंदीत एक blank है, जो आपको on code पढ़ते हैं grammar में, वहां वो काम आएगा यहां पे, तो with जब लगता है, यह together with लगता है, यह controlled by हो, headed by हो, led by हो, in addition to हो, besides हो, है न, with all हो, यह जो शब्द होते हैं, इन शब्दों के होने पर, आपको पहले वाला word देखना है, क्योंकि सीरी सी बात है, bottom, जो सीरी के bottom में गया तो कौन गया, crew गया, यह ship गया, इसमें उल्टा पढ़ते हैं, कि पूरे crew जो है, जो वहां के चालक दल है, जो staff है, उसके साथ साथ ship भी चला गया, bottom में, ship चला गया, bottom में, तो ship के लिए क्या लगाना है, singular लगाना है, और देखें, singular यह तो है नहीं, यह यहाँ पे है नहीं, ननौ दीजे का option है, तो has लगा सकते हैं, क्योंकि H के साथ में third form आती है, और यहां third form का past participle form का हमने प्रियोग भी किया है, है ना, gone दिया हुआ है, इसलिए आप has यहाँ पे सही मानेंगे, 8 आप से पुछा है कि the peon respectfully as, if he dash go there, यह देखिएगा, as आपको दिया हुआ है, V2, तो यह संकेत है, कि आगे आने वाला चीज है, और भी past में चलेगा, past में चलेगा, तो दे certain that he has gone to England, यहाँ बताना चाहूँगा, एक आपने movies बगरे में, serials जो देखते हैं, या आपको English अगर अच्छे से बोलना आता है, तो काफी बार आपने use करते हैं, सुना होगा, बोला भी होगा, for sure, है ना, निश्चित रूप से, जिसे मैं कहूँ कि I will teach you for sure, मैं निश्चि that he has gone to be, मुझे निश्चित रूप से पता है, मुझे पका पता है, कि वो England गया है, यह इसका meaning है, तो 9th में आपका अंसर होगा, चाहर नमर, ठीक है सर, अभी आगे शुरू हुआ है, idioms and phrases का सफर, तो पहला idiom and phrases का देखिए, to eat humble pie का मतलब क्या है, to eat humble pie का मतलब, यहाँ प आत्मसमरपन करना, किसी के सामने हार मान जाना, या फिर अपमान का घूट पीना, इस तरह का कह सकते हो आप, तो humble pie eat करने का मतलब है, कि आप कोई अपमान जनक कि स्थितियों का जो घूट हो पीना पड़ता है, आपको उसके सामने आप घूटने टेक देते हैं, आप रैसि हो जाता है, या फिर end हो जाता है, एक बात और बता जेता हूँ, यहाँ पर important, कि जब भी हम बात करते हैं, idioms and phrases के बारे में, तो वहाँ हमेशा एक चीज़ को याद रखिएगा, जेहन में रखिएगा, कि वहाँ कभी भी आपको वो option नहीं चुनना है, जो exact हो, exact वही बतात फैल होना, क्योंकि end भी होता है, अगर कोई कारिकरम, जो भी आप करना चाहते हैं, जो भी आपके motives हैं, फुल्फिल करना चाहते हैं, आप किस चीज़ के लिए आगे बढ़ रहे हैं, तो वहाँ पे भी फैल होना ही है, तो इसमें समाहीत है, आपके तीन नमबर भी तो फैल कर दीजिएगा, एसफल होना, अंतते एसफल हो गया है, अंतते अंत हुआ है, स्मॉक के रूप में, देकि end तो वैसे भी दे रखा है, ताप सीधा एक नमबर में जाएं, तो स्पिल ड़ बीन्स, देकि बीन्स डालों को बोलते हैं, स्पिल का बिखेरना होता है, अगर डाल का जगडा बाहर लेके आ जाते हैं, तो यह है कि सिक्रेट रिवील करते हैं, कि भी हमारे घर में बंती नहीं है, हमारी इस प्रकार का सिक्रेट आप रिवील करते हैं, उजागर करते हैं, तो 12 में आपका अंसर होगा C, आप देखिए, चेंज हुआ है प्रशन, वन वर्ड आप से पूछा है, committing murder and revenge, बदले में आप अगर किसी का murder कर देते हैं, तो इसे क्या कहते हैं, तो मैं सकर है, वो जन संगहार है, नर संगहार है, बहुत बड़ी संख्या में लोगों को मार देना है, वेंडेटा है, यह आपका आंसर होगा, जो revenge में बदला लेने को, बदला ही होता है तो यहाँ इसका मतलब है सब किंग इसका मतलब है human और मैसे करका जन संगार नर संगार बताया मैंने वेंडेटा यहाँ पे आंसर होगा अगला आप से पूछा है 14 में the thing that can be easily broken ऐसी कोई चीज जो आसाने से तूट सकते बड़ा ही आसान आप सुनते आए होंगे यह शुरुवात में one words आपको सिखा दिया जाते हैं institution में यह आपने self study किया हो तो भी आपके सामने आया होगा जिसे आसाने से जो आसाने से तूट जाती हो ब्रिटल होती है तो आसाने से तूटने जैसे की काच है ग्लास है वो ब्रिटल एक मैटर है है ना solid का ठोस होता है subtle इसको बी म्यूट रहता है subtle पढ़ते हैं इसको सुक्षम होता है इसका मतलब सुक्षम amorphous का मतलब दे कि a लगा हुआ है और morph जहां पे लगता है अमॉर्फ का मतलब होता है आकार शेप ए लगा दिया ए जब प्रिफिक्स लगता है तो उसका मतलब एंटोनिम करने के लिए लगाते हैं उसका बिलकुल विपरीट निकालने के लिए एका प्रियोग किया जाता है तो amorphous का कोई आकार नहीं है कोई शेप नहीं है अमॉर्फ का आकार हीं शेप नहीं हो शेप लैस एक महत्तो हीं वेक्ती है उसको क्या कहेंगे तो देकिन नोना जनेरियन है यह 90 वर्ष का जो वेक्ती होता है उसको बोलते है 90 ये नॉन एंटिटी है यह आपका आंसर होगा यहाँ पर इसका मतलब हो गया कि जिसका कोई अस्तित्व ना हो एंटिटी जो है हस्ती हो एक अस्तित्व हो एक एक जिस्टेंस हो एक इंपोर्टेंस हो सिग्निफिकेंस हो लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो वो हो जाएगा आपका नोन एंटिटी ठीक हजी इसके बाद में आपको दिया हुआ है ओन पैरिल ये स्पैरिंग फड़ा गलत है ये ए नहीं आएगा ओन पैरिल और पी-ई-र-I-E-L आता है तो नपैरिल का मतलब क्या है जो खतरे खतरनाक ना हो पैरिल का मतलब खतरा तो नोन लगा दिया तो खतरनाक ना हो और नो non-conformist आप अगर राय एक जैसी नहीं रखते हैं किसी वेक्टी के समान तो इसका अप non-conformist है ट्राइब लिव्ड विद डिफरेंट कस्टम्स पढ़ने कोशिश कीजिए इसको द्राइब live with different customs जो जन जाती थी वो जी रही थी different customs के साथ मतलब अलग-अलग उनकी परमप्राएं थी उनहीं में वो जीवन यापन कर रही थी तो सबसे पहले आपको with लगाना है on लगाना है through लगाना है तो वो own लगता है तो ये तो है नहीं कि tribe है वो different customs पर आधारित था उनका जीवन live through जो होता है इसका meaning होता है भई कि आप किसी मुसीबत में से निकल कर आ गए हैं और जीवन यापन कर रहे हैं तो उसको live through बोलते हैं live by आपका answer होगा है ना live by से मतलब होता है किसी चीज के सहारे जिन्दा होना ठीक है ये उस पर नहीं है लेकिन किसी के सहारे support जरूर है different customs के सहारे परंपराएं रितीरिवाज अलग-अलग हैं तो दो नंबर आपका answer आएगा है ना तो ये आपका answer होगा आपका live by फिर आपसे पूछाए dumbfounded by the accusation accusation का मतलब होता है आरोप accusation का मतलब होता है आरोप और यहाँ dumbfounded का मतलब होता है हत्प्रब रह जाना हत्प्रब कह दीजिए आश्चिर चकित कह दीजिए stunned कह दीजिए है ना surprise कह दीजिए astonist कह दीजिए तो dumbfounded by the accusation आरोप लगा और एक दमहत्प्रब रह गया रेक्ती तो he could offer no serious defense तो अब देखिए अब चुकि इतना बड़ा जटका उसको लगा है कि उस पर आरोप लगा दिया गया है तो वो कोई भी defense कर ही नहीं पाया है defense कैसा हो सकता है वो बताना है तो severe जो होता है वो strict को बोलते है और defense strict नहीं होता ये नहीं आ सकता severe एक strict है ना कठोर को बोलते है stern जो होता है stern इसका synonym हो सकता है correct सही defense तो होगा नहीं serious defense बिल्कुल सही है कि उसमें कोई गंभीर परियास वो नहीं कर पाया ऐसा कुछ कहना चारा है तो आपका आंसर होगा चार नंबर ठीक है तो चार नंबर आंसर कर दीजी कि सीरियस होते हैं दिया हुआ है यह आपको फिर आपसे पूछा है रामू never makes at least a century each time he plays cricket देखिए हर बड़ जब cricket खेलता है तो कम से कम एक century कभी नहीं बनाता यह तो दुक वाली बात नहीं हुई कि at least आपने लगाया है कम शेकम एक century बनाता है यह तो हो सकता है कभी नहीं बनाता है यह थोड़ी नहों हो सकता है इसके चलते हैं हम आंसर करेंगे तीन नंबर की हमेशा वो एक century बनाता है कम से कम जब कभी वो cricket खेलता है, seldom कभी कभार बनाता है, forever, हमेशा लेकिन इस always में और इस always में फर्क है, यह eternity को दर्शाता है, forever यह eternity, जो सनातन है, साश्वत है, ऐसा है नहीं, इसका कोई अंतना हो है ना, और यह always है, यह हमेशा एड़ड बिर हिंट के रूप में है, तो आपका अंसर आजएका तीन नंबर, 19 में आप से जानना चाहा है, he is given to, gambling and drinking gambling का मतलब होता है, जुवा खेलना, है ना, और drinking है, इसका मतलब पीना, शराप पीना, तो वो आदी है इस चीज का, given to का मतलब हो गया है, कि वो आदी है, उसकी परवर्ती होने को बोलते हैं, given to तो given to ही आंसर आएगा, आपका उसकी बुरी परवर्ती बन चुकी है, जुवा खेलने की, drink करने की, और इसके बाद में जो words आपको दिये हुए हैं, give away, give away काफी बर आपने सुना होगा word, वित्रित करने को बोलते हैं, काफी give away prizes होते हैं, वित्रित करना, distribute करना, given up भी सुन 20 में पूछा है आप से, I would soon walk then stand in the cold waiting for the bus, अब देखेगा, यहाँ पे then दिया हुआ है, जो आपको एक सीधा संकित करता है, कि भई मेरे से पहले degree लगा दीजी, आप comparative, क्योंकि then तो degree comparative के लिए ही उप्युक्त होता है, ऐसी स्थिती होने पर comparative लगाने के लिए आपको तीन न लंबा, यह तो sooner, I would sooner walk then stand in the cold waiting for the bus, तो यह क्या कहना चारा है कि भी सर्दी के अंदर, खड़े होने की बजाए माँ जल्द ही बैठना पसंद करूँगा, बैठूँगा, बस के लिए बस के लिए बस के लिए वेट करते हुए, तो sooner यहाँ पे appropriate option है, अब आगे है जब पैसे मैंने श्रंकला शुरू की है, यह वीडियोज की तो अनवरत चलेगी, यह श्रंकला आप लोगों का सहीयोग बना रहे है, बस अब पैसेज की अगर बात हम करें, तो पैसेज स्वाल करने का एक सिंपल सा तरीका बताता हूँ, मैंने कहा कि आप newspaper, magazine, books जो पढ़ सकते हैं, प सीधा question के पास जाएं, question जाने कि आपको किसके लिए पैसेज बढ़ना है, यह कि मनजिल अगर पता होती है और फिर हम कदम बढ़ाते हैं, तो शायद सही दिशा में हम जाते हैं, मनजिल पता नहीं है, हम कदम बढ़ाए जा रहे हैं, तो फिर तो भई, मनजिल का पाना या को सर्च करना है अपने जेहन में, अपने मस्तिस्क में ये प्रश्ण को आप स्टोर कर लीजिए, कि एक तो प्रश्ण ने ये आपको सर्च करके बताना है कि इसका अंसर क्या होगा, फिर पूछा है कि Robind के आदमियों ने क्या किया, Robind के वेक्टिव ने किया किया, यह बता पिर बताना है कि what name did Robin give him, Robin ने उसे नाम दे क्या दिया आखिर और अंतिम पुछा है what did Robin do after the competition, competition के बाद Robin ने क्या किया, तो competition के बाद Robin ने क्या किया, Robin ने उसको क्या नाम दिया, फिर जानना था आपको कि भई Robin की skills better थी उसकी बजाए, वो कैसे पता लगा उसको, Robin के आदमिय ने क्या किया, और एक क्या condition उसने Robin के band को join करने की रखी, चलिए, let's read this passage and find out the questions given below, the stranger agreed to join Robin's band only on one condition, देखिए condition, पहला answer आपका आ रहा है यहाँ पर, कि stranger agree हो गया, Robin के band को join करने के लिए, एक ही condition पर, condition क्या थी, he wanted to, कर दीचे, he wanted to join a competition of shooting arrows with Robin, वो चाहता था कि एक पर्तिसपरधा हो, shooting arrows की, तिरंदाजी की पर्तियों गिता हो, Robin के साथ, यह थी condition, अब आगे देखिएगा, if he was defeated, उसने कहा कि साव अगर मुझे हरा दिया गया, इस competition में, he would gladly join, तो join कर लेगा, तो आपके पास एक answer आगया है, अभी देखिएगा, पहल की, वी ही यहाँ पर दे रखा है, कि उसे defeat अगर कर दिया गया, तो भाई वो join कर लेगा, यह condition, उस stranger ने Robin के सामने रखी थी, अब देखिएगा, soon arrangements for the competition was made, जल्द ही उसके arrangements किये गए, competition के Robin's man carved bull's eye on the trunk of a tree at distance of about 50 yards, Robin के आदमे ने क्या किया, एक bull eye बनाई, है न, ऐसे होता है इस प्रकार से target करने के लिए उनने बनाया, एक ट्रंक पर, ट्री के ट्रंक पर, जो कि 50 yards की दूरी पर था, taking out is bow and arrow, धनुश और तीर निकालते हैं, बो का मतलब धनुश है, arrow का मतलब तीर है, उस वेक्ती ने carefully shot कर दी है, मतलब उसने एक निशाना साधा भई, arrow से, और सीध जाके कहां लगा, बुल आई के सेंटर में जाके लगा, देखी किती रोचक कहानी बनेगी है, रोबिन के आदमी जो थे सर्प्राइस दोगे उस वेक्ती की स्किल को देखकर, अब रोबिन ने भी निकाला अपना धनुश और उसने भी एक तीर चला दिया, जिसने ना केवल उस वेक्तर स्बुल की आँख में जाके लगा, मतलब उस तागेट पर जाके लगा, जो निशाना उसको साधना था, बलकि उसने उस स्ट्रेंजर के तीर को बीच में से तोड़ दिया, कितना खतरनाक निशानी बाज रोबिन था, यहाँ पे, रोबिन टुक दबो एंड इसको बीच में से तोड़ दिया था, इसे प्रूव कर दिया उसने, अब इस ट्रेंजर था अमेज़ दोग एकदम देखकर इसकोर उसने कहा कि मैंने ऐसे स्किल तो जिंदिकी में कभी देखी ही नहीं है, और मेरा यह खुशी होगी मेरे लिए, प्लेजर का को मतलब खुश पहरा नाम पढ़ जाएगा, लिटिल जोन, देखिए एक और आंसर आगया, कि उसका नाम क्या पढ़ा, क्या रखा, रोबीन ने, तब पहले का आंसर ने निकाला था, ट्विट्टी टू में आपे पूछा है, कि रोबीन के आदमियों ने क्या किया, क्या उन्होंने मना कर कर दिया था, उन्होंने जब स्टेंजर को प्रूव कर दिया रोबीन ने क्या प्रूव कर सकत क्या मना कर दिया, ऐसा तो नहीं था, उन्होंने स्टेंजर को दूर कर दिया था, ऐसा भी नहीं था, यह आंसर आएगा तीन नंबर कि उन्होंने रेंजमेंट कर दिया, कॉंप दिया था उसके तीर को तो ऐसे आपनी स्किल्स को प्रूव किया रोबिन ने क्या नाम दिया उसको जोन लिटिल तो उसका नाम था या फिर लिटिल जोन उसको कर दिया था तो 24 का आंसर आपका आएगा D चार नमबर की उसका नाम लिटिल जोन रख दिया था और फिर किया और उसका नाम भी लिटल जोन लग दिया अब जोन लिटल उसका नाम था तो यह लीजिए आपका एक पेपर मैंने करवा दिया है बहुत अच्छा लगा होगा आपको निश्यत रूप से आप शेयर कर दीजिए लाइक कर दीजिए पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्र जोडे रहे हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए रहे हैं तो से यू वरी सोन विट अनु वीडियो विट अनु टॉपिक